पेपर है आपके हाफ एली एक्जामिनेशन 2023 का पेपर है और कक्सान नो क्लास नो मेथेमेटिक्स का पेपर है गनित का पेपर है और इस वीडियो के अंदर हिंदी मीडियम और इंगलिस मीडियम दोनो मीडियम का जो पेपर है मेथेमेटिक्स का गनित का जो हाफ एली एक्जा से त्यार कर लिया तो मेत के अंदर आप काफी अच्छा इसकोर हो कर सकते हैं क्योंकि ये पेपर आपके ब्यावर जिले का है और इस पेपर से काफी सारे कुश्चन से वो आपको आपके जिले के पेपर में देखने को मिलेंगे अगर अभी तक आपके जिले में मेत का पेपर नहीं हुआ है क्लास 9th mathematics का तो ये पेपर आप पढ़ सकते हैं इस पेपर की त्यारी कर सकते हैं और मेत के अंदर आप एक अच्छा score कर सकते हैं तो देख सकते हैं अच्छों सत्र मार्क्स का पेपर आपके आने वाला है पहले हम इंगलिस मीडियम का जो पेपर है वह आपको देने वाला हूं उसके बाद में इंदी मीडियम का भी आपको इसी वीडियो के अंदर मिलेगा तो देखिए answer the following question and write them in the answer book by selecting the correct option तो इसमें आपको irrational नमर बताना है यानि एपरी में संख्या बताना है पहले कुश्चन में आपको तो इसमें एपरी में संख्या कौन सी होगी ओके एपरी में संख्या कौन सी नहीं है तो इसमें C option आपका correct है दूसरा है इसमें आपको coefficient बत आपके D option इसमें सही होगा और चोथा person है वो भी आपको देखना है पांच वह पर संसारे person आपको अच्छे से त्यार करने है परते कुश्चन आपकी इजी दे रखा है तो इन सारे कुश्चन को आपको त्यार करना है अगर आपको मेहत के अंदर एक अच्छा स्कोर करना है आप एली एक्जाम में तो यह पूरा पेपर आपको त्यार करना है कुश्चन नमर 21 आपके पोलिनोमिल्स वाले चेप्टर गाए यह आपके कुश्चन नमर 22 गुश्चन नमर 23 उसके बाद में कुश्चन नमर 24 में आपको परिभासित करना है पैरलेल लाइन और स्क्वेर और क्यूशन नम्मर 25 आप देख सकते हैं और उसके बाद में क्यूशन नम्मर 26 है आपके क्यूशन नम्मर 27 में आपको rationalizing करना है क्यूशन नम्मर 28 में आपको equilate करना है इसका मान याद करना है क्यूशन नम्मर 31 में आपको find the value of k निकालना है और यह आपके कुषण नमर 34 एक यूशन 25 को आपको अच्छे से करने हैं मेध के अंदर आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं अगर आपने पूरा पेपर त्यार कर लिया और यह पेपर हिंदी मीडियम का है अगर आप हिंदी मीडियम के student आपके जीले में अभी तक पेपर नहीं हुआ है तो आप उस्पेपर की तो आपके से ऊप्सन होगा इसमें और दूसरे में एक्सी स्क्वाइर गुणांग बताना है तो इसमें बैए option correct होगा तीसरे में आपके दे option आएगा और चोथे में दो चरो वाले रेखिक समीक्रण के हल होगे तो इसमें दो होगे इसमें से option होगा पांच वा क्यूशन है yx को कहा जाता है तो yx को बेटा उद्रवाद रेखा कहा जाता है दो बैव उप्सन आएगा इसमें दो बिंदों से गुजिनने वाली रेखाऊंगी संग्या क्या होगी साथ डिगरी का समपूर कौन क्या होगा बैव उप्सन इसमें क्रेक्ट हो जाएगा तो सारे परसन आपको करने है अच्छे से आपको आना चाहिए यह आपकी रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए और सत्य चेन करें और उसके बाद में अक्सों की परतिछेद बिंदू को मूल बिंदु कहा जाता है सत्य तो सारे परसन इसमें आपको करने है यह आपके क्यूंस20 नमर्व 27 में नेमिन के हरों का प्रीमेक करिए क्यूंस sicद्धे गुना किये बेना गुननफल ज्याद कीजिए और क् 31 में के का मान आपको ग्याद करना है यह आपके क्यूशन नमर 30 है और यह आपके क्यूशन 31 क्यूशन 32 में आपको गुणनखंड करना है केवल दो गुणनखंड करने आपको क्यूशन नमर 33 में आपको सिद्ध करना है कि ABCA वो एक समद्वी भाव त्रीबूज है और कुशन नमर 34 में त्रीबूज का सेतरफल गयात करना है और 35 वाला जो कुशन है इसमें आपको इस्थान निर्दारन करना है ग्राप के अंदर और यह वाला कुशन भी अगर आप करना कर सकते हैं और कुशन नमर 36 से आप देख सकते हैं इसमें आपको दं डंडालेक दवारा निरूपित और और अथवा में हैं आपके आंकडों से एक आयचित्र बनाई यह तो इन दोनों में से एक कुशन आपको करना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ सेर करें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजी और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए